नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की फोरसेफ टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है फोरसेफ टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और फोरसेफ टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे की फोरसेफ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में फोरसेफ टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है. 4-Sif Tablet Ciflosporin Drug Class की एक इंतिबायोतिक दवा है. 4-Sif Tablet का उपयोग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है. जैसे तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई infection होने पर, फेफणों में infection होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में infection होने पर, और कान नाक या गले में infection होने पर, आपका Dr. 4-Sif Tablet को लेने की सलाह दे सकता है. पेशाप में infection होने पर भी, आपका Dr. 4-Sif Tablet को लेने की सलाह दे सकता है. शरीर में infection होने पर, आपको बुखार हो सकता है. इसलिए बुखार होने पर भी आपका Dr. ForSafe Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। फेफडों में infection होने पर खांसी हो सकती है। इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका Dr. ForSafe Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स हैं, जिनमें आपका डॉक्तर फोरसेफ टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। फोरसेफ एक ग्रैंड नेम है, फोरसेफ टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजीशन सिफी रुकसिम होता है। फोरसेफ टैबलेट दोसो पचास एमजी व पानसो एमजी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे की फोरसेफ टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। फोरसेफ टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर फोरसेफ 500 mg कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन फोरसेफ टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको फोरसेफ टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना फोरसेफ टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। आपको फोरसेफ टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने 4Safe Tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि 4Safe Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है. अब हम डिसकस करेंगे की 4Safe Tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं, वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में 4Safe Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में 4Safe Tablet की वजह से कुछ सामाने side effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्द और दस्थ हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि फोर सिर्फ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में फोर सिर्फ टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है. फोर सिर्फ टैबलेट वाइरल इनफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है. इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं को कभी लेना चाहिए. जब जरुरत हो, बार-बार या बिना जरुरत के एंटिबायोटिक दवाओं को लेने से एंटिबायोटि व्यक्ति में इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी एंटिबायोटिक दवा देनी पर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में फोर सेफ टैबलेट की डोस घटानी पर सकती है। कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका फोर सेफ टैबलेट से संबंधित कोई प्रशन है, तो आप कमेंट कर के पूछ सकते हैं।